Hello friends, welcome to armed version. तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने turkish air force के लिए 40 नए F-16 block 70 fighter jets और 79 अपग्रेडेशन किट्स जो है F-16 fighter jets के लिए उसकी सेल को अप्रूव कर दिया है। तो इस सेल की अप्रूवल के बाद सोशल मीडिया पर और खास तौर पर इंडियन साइड पर जो है वो ये एक बहस शुरू हो गई कि क्या अब pakistan air force भी अपने F-16 fighter jets को Turkey की मदद से ब्लॉक 70 के लेवल के ऊपर अपग्रेड कर सकेगी, जैसा कि माजी में भी pakistan air force अपने F-16 fighter jets को Turkey की मदद से अपग्रेड कर चुकी है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले तो हमें ये समझने की जरूरत है कि क्या pakistan air force को अब अपने F-16 fighter jets को अपग्रेड करने की जरूरत भी है या नहीं, क्योंकि J-10C फाइटर जेट और JF-17 block 3 की pakistan air force में सर्विस में इंडक्शन के बाद जो सिचुएशन है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई है। F-16 अब pakistan air force का फ्रंट लाइन का जो फाइटर जेट है वो नहीं रहा, क्योंकि अब pakistan air force का जो फ्रंट लाइन का फाइटर जेट है वो J-10C बन चुका है। दूसरे नंबर पर जो pakistan air force का जो सबसे एडवांस या सबसे जो इम्पोर्टेंट फाइटर जेट है वो JF-17 block 3 है। उसके बाद जो है वो अब F-16 जो है उसकी बारी आती है। तो यही वजह है कि अब pakistan air force को अपने F-16 को अपग्रेड करने की उतनी शदीद जरूरत नहीं है जिस तरह के माजी के अंदर थी। इसके अलावा J-31 stealth fighter jet को भी pakistan air force मुस्तकबिल में बहुत जल्द अपनी सर्विस में इंडक्ट कर लेगी। तो J-31, J-10C और JF-17 block 3 की मौजूदगी में जो F-16 fighter jets हैं वो pakistan air force के लिए बिल्कुल भी जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं रहेंगी। लेकिन बिल फर्ज की अगर pakistan air force मुस्तकबिल में अपने F-16 fighter jets को अपग्रेड करवाना चाहती भी है तो इसके लिए pakistan air force को अमेरिका से जो है वो परमिशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि आप सब जानते हैं कि F-16 जो है वो एक अमेरिकन फाइटर जेट है और जो इसके सोर्स कोड है वो अमेरिका के ही पास है। इसके अलावा जो माजी में pakistan air force ने अपने F-16 की मिड लाइफ अपग्रेड की थी तुर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज की मदद से, उसमें भी pakistan air force ने पहले अमेरिका से जो है वो परमिशन ली थी। उसके बाद यहाँ पर जितने भी इक्विपमेंट इस्तेमाल किया गया था वो सारा का सारा अमेरिकन था और अमेरिका ने तुर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज को इन F-16 की जो सोर्स कोड है वो भी प्रोवाइड किए थे, जिसके बाद pakistan air force की F-16 को मिड लाइफ अपग्रेड के प्रोसेस में से गुजारा गया था। याद रहे कि इस मिड लाइफ अपग्रेड प्रोग्राम में pakistan air force के 45 F-16 block 15 लेवल के जो फाइटर जेट्स थे उनको अपग्रेड किया गया था और इन फाइटर जेट्स में AN/APG-68 radar, एक नया cockpit, joint helmet mountain cueing system और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जो कुछ नए इक्विपमेंट थे उसको pakistan air force के इन F-16 के अंदर इंस्टॉल किया गया था। इस अपग्रेड के बाद pakistan air force के F-16 GBU bombs, AIM-120 और AIM-9X air to air missile के जो एडवांस वेरिएंट्स थे उनको फायर करने के काबिल हुए थे।
इसके अलावा जो turkish air force का ओजगर प्रोग्राम है, मुल्की सतह के ऊपर f-16 को अपग्रेड करने का प्रोग्राम, उसके अंदर भी turkish air force अभी अपने सिर्फ 35 f-16 block 30 के जो फाइटर जेट्स हैं उनको अपग्रेड करेगी मुस्तकबिल में। उसकी भी वजह यह है कि इन 35 f-16 का जो सोर्स कोड है वो Turkey के पास मौजूद है, जबकि जो turkish air force के बकाया f-16 fighter jets हैं उनको अगर turkish air force upgrade करना चाहती है इस ओजगुर प्रोग्राम में, तो उसके लिए भी Turkey को अमेरिका से जो सोर्स कोड है वो रिक्वायर्ड होगी, या दूसरे लफ्जों में आप ये कह सकते हैं कि अमेरिका की जो परमिशन है वो रिक्वायर्ड होगी। तो पाकिस्तान और अमेरिका के जो रिलेशन है वो तो आप सब जानते हैं कि इस वक्त बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। पाकिस्तान के जो मिलिट्री टाइज है वो इस वक्त चाइना के साथ है बहुत ज्यादा अच्छे। तो यही वजह है कि हमारी राय के मुताबिक pakistan air force मुस्तकबिल करीब में अपने f-16 fighter jets को अपग्रेड करने का जो कोई भी मंसूबा है वो नहीं रखती। अलबत्ता ये एक अलग बात है कि माजी में pakistan air force अपने f-16 fighter jets को अपग्रेड करना चाहती थी, लेकिन अब जैसा कि हमने ऊपर भी डिस्कस किया कि जो सिचुएशन है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है और पाकिस्तान और अमेरिका के जो रिलेशन है वो भी ऐसी बिल्कुल नहीं है कि अमेरिका पाकिस्तान को अलाउ करे कि वो अपने f-16 fighter jets को एडवांस लेवल के ऊपर अपग्रेड कर सके। यही वजह है कि हमारी राय के मुताबिक मुस्तकबिल में Pakistan air force f-16 fighter jets को अपग्रेड करने का जो मंसूबा है वो नहीं रखती। लेकिन याद रहे कि ये हमारी जाती राय है। पॉसिबल है कि फ्यूचर में अमेरिका को पाकिस्तान की फिर से जो है वो जरूरत पड़ जाए और अमेरिका pakistan air force के इन f-16 fighter jets को अपग्रेड करने की जो इजाजत है वो भी दे दे, जैसा कि माजी में भी हो चुका है। 2000 से पहले अमेरिका ने pakistan air force को f-16 के जो स्पेयर पार्ट्स थे उनकी सप्लाई भी बंद की हुई थी और जो नए f-16 थे वो भी अमेरिका जो है वो पाकिस्तान को सेल नहीं कर रहा था। लेकिन 2001 के बाद जब अमेरिका ने अफगानिस्तान के अंदर जंग शुरू की और इस जंग में अमेरिका को पाकिस्तान की जरूरत पड़ी तो अमेरिका ने ना सिर्फ ये कि जो स्पेयर पार्ट थे उनकी भी सप्लाई दोबारा से पाकिस्तान को शुरू कर दी और पाकिस्तान को जो नए f-16 है वो भी सेल किए। तो हो सकता है कि मुस्तकबिल में जो है वो ऐसा कोई भी इवेंट हो जाए जिसके बाद ये जो f-16 fighter jets है pakistan air force के इनको अपग्रेड किया जा सके। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope कि आपको आज की हमारी ये जो वीडियो है ये पसंद आई होगी।